Hello friends, welcome back to my channel Mom's Journey. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कि ज़ीरो से थ्री मंथ के बच्चे के अंदर क्या-क्या चेंजेस आते हैं, क्या-क्या डेवलपमेंट आती है और अगर आपका बच्चा थ्री मंथ का हो गया है या होने वाला है तो आपको पता होना चाहिए कि आपका बच्चा क्या-क्या कर सकता है, क्या-क्या उसमें चेंजेस आते हैं, क्या डेवलपमेंट होती है हेल्थ से रिलेटेड, माइंड से रिलेटेड। तो आज हम इस वीडियो में ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे और ये भी जानेंगे कि वो ऐसी क्या सिचुएशन है जब आपको डॉक्टर के पास भागना पड़ सकता है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपका बच्चा तीन महीने का हो गया है या होने वाला है तो आपका शिशु जन्म के समय से अब थोड़ा और हेल्दी हो चुका होता है और माँ के दूध से मिले पोषण, प्रोटीन से तीन महीने के बच्चे का काफ़ी विकास हो चुका होता है। और उम्र के हिसाब से शिशु को डेवलपमेंट स्केल पर कई चीज़ें और स्किल सीखने को होती हैं और जो मैं आपको बताने वाली हूँ ये सारी बातें तीन महीने के शिशु पर लागू होती है। तो अगर आपका बच्चा तीन महीने का हो गया है या होने वाला है तो आपके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इस उम्र के बच्चे क्या-क्या करना सीख जाते हैं। तो नंबर वन, आपका बच्चा आपके एक्शन को कॉपी करने की कोशिश करता है। जो भी आप बच्चे से कहते हैं वो उसके रिस्पॉन्स में कई तरीके की अलग-अलग आवाज़ें निकालने की कोशिश करता है। कहीं से कोई आवाज़ आए या पुकारने पर बच्चा उसको गर्दन घुमाकर देखता है और थ्री मंथ के बच्चे को दूर की चीज़ें भी दिखने लग जाती हैं और वो आपको दूर से भी देख सकता है। नंबर टू, फिजिकल डेवलपमेंट में कितने चेंजेस आते हैं। जब आपके बच्चे की नज़र के सामने कोई चीज़ हटाते हो तो वो उस चीज़ को लगातार देखता रहता है और देखता है कि आप उसे कहाँ ले जा रहे हैं। नेक्स्ट, आपका बच्चा पेट के बल लेटने पर अपने सिर को 45 डिग्री तक घुमा सकता है और अपने आसपास की चीज़ों को देख सकता है। इससे आपके बच्चे की गर्दन की जो मांसपेशियां होती हैं, जो मसल्स होते हैं, वो बहुत स्ट्रांग होने लग जाती हैं। उसके बाद अगर आप अपने तीन महीने के बच्चे को ऊपर उठाने की कोशिश करते हैं तो वो अपने पैरों पर सारा वज़न डालने की कोशिश करता है। अभी बच्चा आपकी मदद से खड़े होने की कोशिश कर सकता है। और थ्री मंथ के बच्चे के सोने की रूटीन में भी काफ़ी चेंजेस आते हैं, क्योंकि newborn baby सिर्फ सोते रहते हैं और अगर आपका बेबी थ्री मंथ का हो चुका है तो उसका सोना भी बहुत कम होने लगता है। नेक्स्ट, अगर आपका बच्चा थ्री मंथ का हो गया है तो वो अपने भाई बहन को, आसपास के लोगों को पहचानने लग जाता है और कई तरीके की आवाज़ें निकालने लग जाता है। और तीन से चार महीने का बच्चा पहली बार हंसना शुरू करता है और अब आपका बच्चा आपको देखकर मुस्कुरा सकता है, आपकी बातों को रिस्पॉन्स दे सकता है। अगर आप उससे हंसी मजाक करते हैं तो बच्चा मुस्कुरा के उस बात को रिस्पॉन्स करेगा। नेक्स्ट बात करते हैं देखने और सुनने की क्षमता को लेकर। तो अगर आपका बच्चा तीन महीने का हो गया है तो आपके बच्चे के सामने अगर आप चमकीले रंग के खिलौने रखोगे तो बच्चा उसे देखकर खुश हो जाता है और अगर कोई नया चेहरा उसके सामने आता है तो वो उसे पहचानने की कोशिश करता है और कुछ देर तक उन्हें घूरता रहता है। इसके बाद इस टाइम आपका बेबी आपकी आवाज़ को पहचानने लग सकता है और आपकी बातें करने पर आवाज़ें भी निकालता है। और अगर आप अपने बच्चे की नज़रों के सामने से दूर जाते हैं तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं जो आपके थ्री मंथ के बेबी के अंदर होनी चाहिए। ये सारे बच्चे के डेवलपमेंट होते हैं और ये चीज़ें आपको नोटिस करनी है।
तो आइए अब बात करते हैं कि आपको किस सिचुएशन में डॉक्टर को दिखाना है। नंबर वन, अगर आपका बच्चा चेहरे देखकर कोई एक्सप्रेशन नहीं दे रहा है तो ये डेवलपमेंट में देरी होने का संकेत हो सकता है। वहीं अगर बच्चा कोई आवाज़ें नहीं निकाल रहा है तो आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है। नेक्स्ट, अगर आपका बच्चा खुद से सिर को नहीं उठा पा रहा है तो इसका मतलब है कि उसका शारीरिक विकास ठीक से नहीं हो पा रहा है। नेक्स्ट, अगर आपका बच्चा खिलौने देखकर कोई रिएक्शन नहीं दे रहा है, कोई रिएक्ट नहीं कर रहा है या उसमें कोई दिलचस्पी नहीं रह रहा है तो ये भी खतरे का संकेत है। ऐसे में आपको एक बार शिशु को डॉक्टर को ज़रूर दिखा लेना चाहिए और अपने मन की तसल्ली कर लेनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी और आप हमसे अपना एक्सपीरियंस भी शेयर कर सकते हैं। आप ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बताइए कि अगर आपका बच्चा थ्री मंथ का हो गया है तो वो क्या-क्या एक्टिविटी करने लग गया है। तो होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी होगी तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साइड में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।